हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी बातें हैं जो डिलीवरी रूम के अंदर होती हैं, आज मैं आपके साथ वही शेयर करने वाली हूं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। दर्द शुरू होने के बाद जैसे ही आप हॉस्पिटल में एडमिट होती हैं, डॉक्टर आपको दर्द बढ़ाने वाले इंजेक्शन लगाते हैं ताकि दर्द तेज़ी से बढ़े और आपके सर्विक्स का मुँह खुल पाए, क्योंकि दर्द बढ़ने से ही सर्विक्स का मुँह खुलता है। तो डॉक्टर जल्दी डिलीवरी कराने के लिए दर्द का इंजेक्शन दे देते हैं। थोड़ी थोड़ी देर पर डॉक्टर आपकी विजाइना में उंगली की मदद से यह चेक करेंगे कि बच्चेदानी का मुँह यानी सर्विक्स का मुँह कितना खुल गया है, जिससे उन्हें एक अंदाज़ा लग पाता है कि डिलीवरी होने में कितना समय बाकी है। डिलीवरी के दौरान आपको शर्म बिल्कुल छोड़नी होगी, क्योंकि वहाँ एक डॉक्टर ही नहीं बल्कि कुछ नर्स या अन्य स्टाफ भी होते हैं। तो उस दौरान आपको ये नहीं सोचना है कि आपके साथ क्या हो रहा है या आपको अपने प्राइवेट पार्ट दिखा रहे हैं तो आपको शर्म आए, ये सब चीज़ें आपको छोड़नी होंगी, क्योंकि सभी के सामने आपके निचले यानी प्राइवेट पार्ट्स को देखा जाएगा। अगर आप पहले से ही निचले भाग के बालों की सेविंग करके नहीं गई हैं तो आप अपने निचले बालों बालों की वहाँ पर आपकी सेविंग की जाएगी। तो इसलिए अगर इसमें आप परेशान ना हो, अगर आपने सेविंग नहीं की है तो अस्पताल में ही सेविंग की जाती है। कई बार ऐसा होता है कि सर्विक्स खुलने में ज़्यादा समय लग जाता है, तब हो सकता है कि आपको एनेमा लगाया जाए ताकि आप बार बार पेट साफ करने के लिए जाएं और नीचे की ओर पुश करें ताकि सर्विक्स का मुँह जल्दी खुल सके। गर्भवती महिला को इतना ज़्यादा दर्द होता है कि ना तो उसे बैठे चैन मिलता है ना ही लेटे। ऐसे में डॉक्टर आपसे तेज़ी से चलने के लिए कहेंगे और नीचे की ओर ज़ोर से पुश करने के लिए कहेंगे। आप जितना नीचे की ओर पुश करेंगे डिलीवरी में उतनी ही आसानी होती है। लेकिन गर्भवती महिलाएं दर्द होने की वजह से सांस को ऊपर चढ़ा लेती हैं, जिससे बच्चा नीचे पुश हो नीचे आने की बजाय ऊपर की तरफ खिंच जाता है, जबकि ये सबसे बड़ी गलती होती है। आपको कितना भी दर्द क्यों ना हो, आप सांस को नीचे की तरफ छोड़िए, जिससे बच्चे पर दबाव बनेगा, बच्चा नीचे की तरफ खिसकेगा। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको वीडियो? वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को करें सब्सक्राइब। Thank you.